वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to R O A R O by study for civil services. Myself Alka Pandey. तो दोस्तों, हम देख रहे हैं आज के अपने हंड्रेड एम सी क्यू, ठीक है, जो आपके सिर्फ क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्म में हैं और इसको हम बस रिवीजन के पर्पस से देखते जा रहे हैं, सिर्फ वन लाइनर फॉर्म में देखेंगे, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है कि हाल ही में खबरों में रहा हेलमंड नदी विवाद, ये किन दो देशों के मध्य है? तो ये देखिए, ये है ईरान और अफगानिस्तान के बीच का विवाद। याद रखिएगा, हेलमंड नदी विवाद जो है ईरान और अफगानिस्तान के बीच में है। तो देखिए, ये जो विवाद है इस नदी को लेकर के लगभग एक सदी से चल रहा है। ऐसे में ईरान सरकार ने अफगानिस्तान की तालिबानी सरकार को चेतावनी देते हुए कहा है कि वे साझा हेलमंद नदी पर ईरानी लोगों के जल अधिकारों का उल्लंघन न करें। ठीक है, तो याद रखिएगा, ईरान और अफगानिस्तान के बीच का है ये हेलमंद नदी विवाद। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, किस देश के किस देश ने तेरहवां सुदीरमन कप बैडमिंटन का खिताब जीता है? ठीक है, तो ये खिताब जीता गया है चीन के द्वारा। याद रखिएगा, सुदीरमन कप चीन ने जीता है। असम के राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया ने पार्टीशन फ्रीडम नामक पुस्तक का विमोचन किया, जिसके लेखक कौन हैं? तो पार्टीशन फ्रीडम, इसके लेखक हैं राम माधव। याद रखिएगा, पार्टीशन में फ्रीडम, इसके लेखक हैं राम माधव और पुस्तक का विमोचन किया है असम के राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया ने। मालवीय राष्ट्रीय औद्योगिक संस्थान M N M N I T ने देश का पहला राष्ट्रीय बांध सुरक्षा केंद्र स्थापित किया। राष्ट्रीय बांध सुरक्षा केंद्र, national centre for dam safety. ठीक है, तो ये संस्थान एम एन आई टी कहाँ स्थित है? तो एम एन आई टी है जयपुर में। इसके द्वारा स्थापित किया गया है पहला national centre for dam safety. Uttar Pradesh सरकार ने आगरा, गोरखपुर, प्रयागराज और बरेली में स्पेशल टास्क फोर्स की इकाइयों का निर्माण करने के लिए कितने कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? ठीक है, तो कुछ डेटा है, फैक्ट्स हैं, याद रखिए, एग्जाम में कभी-कभी पूछ देता है। तो इसके लिए दिया गया है बीस दशमलव चार छः करोड़ रुपए। भारत ब्रिस्बेन में नया वाणिज्य दूतावास खोलेगा। ठीक है, ब्रिस्बेन में भारत का नया वाणिज्य दूतावास, तो ये पूछा गया है कि ब्रिस्बेन शहर ये किस देश में है? तो ब्रिस्बेन जो है वो ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। पापुआ न्यू गिनी में आयोजित एफ I P I C मतलब forum for India Pacific Island cooperation शिखर सम्मेलन में प्रशांत देशों के साथ संबंधों को गहरा करने हेतु भारत ने कितने सूत्री आयोजन का अनावरण किया है? तो ये देखिए, बारह सूत्री आयोजन है ये एफ I P I C. याद रखिएगा, ये पापुआ न्यू गिनी में इसको आयोजित किया गया था, जिसका फुल फॉर्म है forum for India Pacific Island cooperation.
फिर आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जारी मूडीज़ की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जीडीपी 2022 में कितने ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर को पार कर गई? तो मूडीज़ की रिपोर्ट के अनुसार है, ये है 3.5 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर। फिर है, भारत ने अनुदान सहायता के तौर पर किस देश को 20 20 broad gauge rail diesel engine सौंपे हैं? तो ये सौंपे हैं भारत ने बांग्लादेश को अनुदान सहायता के तौर पर 20 broad gauge rail diesel locomotives. खबरों में रही बिकिता मिनरल्स माइन किस अयस्क के लिए प्रसिद्ध है? बिकिता मिनरल्स माइंस ये प्रसिद्ध है लिथियम के अयस्क के लिए, ठीक है। लिथियम भंडार की आजकल इतनी बात चल रही है, ठीक है, ये लिथियम भंडार से, लिथियम अयस्क से रिलेटेड है बिकिता मिनरल्स माइंस। और ये किस लिए है, कहाँ पे है ये? ये जिम्बाब्वे की है। फिर है जिम, इसके बारे में देख लीजिए कि जिम्बाब्वे की सबसे बड़ी लिथियम खदान बिकिता मिनरल्स जो वर्तमान में चीन के सीनो माइंस रिसोर्स रिसोर्स ग्रुप के स्वामित्व में है, इसको हाल ही में क्यों न्यूज़ में है कि इनको बंद करने का आदेश दिया गया है। तो इम्पॉर्टेंट क्या इसमें बनता है कि पहले तो ये जो बिकिता मिनरल्स है ये है आपके लिथियम से रिलेटेड, ठीक है, लिथियम से रिलेटेड। दूसरा ये स्थित है जिम्बाब्वे में और किसके स्वामित्व में है? चीन के सीनोमाइन रिसोर्स ग्रुप के स्वामित्व में, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हाल ही में स्पेस एक्स के एक्सियोम मिशन टू ने पहली सऊदी महिला को अंतरिक्ष में भेजा है, जो कि हैं रेयानाह बरनावी, ठीक है। ये सऊदी महिला है पहली जो कि अंतरिक्ष में गई। फिर है किस देश ने 23 से 26 मई 2023 तक वार्षिक वार्षिक आईएसओ सीओपी को पोल्को प्लेनेटरी में चौवालीसवें संस्करण की मेजबानी की, ठीक है। तो ये है भारत। <clears throat> फिर है सौरव गांगुली किस राज्य के टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? तो सौरव गांगुली बने हैं त्रिपुरा राज्य के टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर। फिर आगे है कि इंडियन कॉमनवेल्थ डे 2023 किस दिन मनाया गया? इंडियन कॉमनवेल्थ डे 2023 ये मनाया गया है 24 मई को। फिर अगला सवाल है, हाल ही में भारत के प्रथमेश जावरकर ने जावकर ने किस देश के विश्व नंबर एक खिलाड़ी माइक स्लोएस स्लोएसर को हरा करके विश्व कप तीरंदाजी में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये नीदरलैंड के खिलाड़ी थे माइक, जिसको हरा करके भारत के प्रथमेश जावकर हैं, ये इन्होंने विश्व कप तीरंदाजी में स्वर्ण पदक जीता है। आगे बढ़ते हैं, अमेरिका के रॉबर्ट लुकास जूनियर का निधन हो निधन हो गया। ये एक प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे, याद रखिएगा, Robert Lucas junior of America, ठीक है, इनका निधन हो गया, ये प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे। फिर आगे बढ़ते हैं, मई 2023 में टाइम मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को अपने कवर पेज पर स्थान दिया? तो टाइम मैगजीन के कवर पेज पर स्थान मिला है दीपिका पादुकोण को।
किस देश की मारिया स्टेपानोवा ने लिप जिंक बुक बुक पुरस्कार 2023 जीता है? तो ये रूस की हैं। मारिया जो है रूस से बिलोंग करती हैं, रूस से संबंधित हैं। किस भारतीय नेता को फिजी के सर्वोच्च सम्मान Companion of the Order of the Fiji के से सम्मानित किया गया है? तो ये नरेंद्र मोदी को, हमारे प्रधानमंत्री को दिया गया है। फिजी, फिजी का ये अवार्ड है, फिजी का सर्वोच्च सम्मान है Companion of the Earth, Companion of the Order of Fiji, Companion of the Order of Fiji. फिर है यूरोपियन टॉप डिवीजन में हैट्रिक बनाने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर कौन बनी है? यूरोपियन टॉप डिवीजन में हैट्रिक बनाने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर हैं ज्योति चौहान। फिर मई 2023 में किस राज्य सरकार ने गुटखा और पान मसाला, गुटखा और पान मसाला जैसे चबाने योग्य खाद्य पदार्थों के निर्माण, भंडारण, परिवहन, वितरण या बिक्री पर प्रतिबंध को एक और साल के लिए बढ़ा दिया है? तो ये जो प्रतिबंध बढ़ाया गया है ये तमिलनाडु में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तमिलनाडु एक ऐसा राज्य सरकार है जिसमें राज्य है जहाँ पे चबाने योग्य जो गुटखा और पान मसाला है इनके आपके निर्माण, भंडारण, परिवहन, वितरण, बिक्री, इन सभी पर प्रतिबंध लगा था, जो कि एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है तमिलनाडु में। फिर है गोवा और किस राज्य ने केंद्र की देखो अपना देश, देखो अपना देश पहल के तहत राज्यों के बीच पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये उत्तराखंड, उत्तराखंड के साथ साथ गोवा ने भी। फिर है मई 2023 में अंतर्राष्ट्रीय बास्केट बास्केटबॉल फेडरेशन एशिया के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? तो ये है डॉक्टर के गोविंदराज। फिर है हाल ही में किस राज्य के उद्योगपति और समाज सेवी कुरुमुत्तु टी कन्नन का निधन हो गया? तो ये तमिलनाडु के थे। आगे बढ़ते हैं। 24 मई 2023 को रांची में झारखंड के उच्च न्यायालय के नए भवन का उद्घाटन किसने किया? तो झारखंड के उच्च न्यायालय का नया भवन यानी हाई कोर्ट ऑफ झारखंड का उद्घाटन किया गया है द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। फिर कोलकाता में स्थित भारत का एकमात्र चीनी समाचार पत्र सेयोंग पाओ ने स्थायी रूप से प्रिंटिंग समाचार पत्रों को बंद करने की घोषणा की है। ठीक है, तो भारत का एकमात्र चीनी चीनी समाचार पत्र था सेयोंग पाओ, जिसको भी अब बंद करने की घोषणा कर दी गई है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि 25 मई 2023 को उत्तराखंड की पहली वंदे भारत ट्रेन जो कि दिल्ली से लेकर के देहरादून के लिए चली थी, इसका उद्घाटन किसने किया? ये मई के भी current affairs हैं। पहली वंदे भारत ट्रेन जो दिल्ली से देहरादून के लिए थी उसका उद्घाटन किया गया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। फिर है समाज में असाधारण योगदान के लिए एपेक्स यूनिवर्सिटी जयपुर के द्वारा किस नेता को प्रतिष्ठित पुरस्कार ओनोरिस क्रासा, ओनोरिस कासा प्रदान किया गया है? ओनोरिस कासा, ठीक है, ये प्रदान किया गया है सोनू सूद को। और ये किस लिए प्रदान किया जाता है कि समाज में असाधारण योगदान के लिए इसको दिया जाता है एपेक्स यूनिवर्सिटी जयपुर के द्वारा।
फिर आगे बढ़ते हैं, किस कंपनी ने एआई सेवा टोपाज लॉन्च किया है? तो ये इन्फोसिस की सेवा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेवा टोपाज, ये इन्फोसिस द्वारा। जर्मनी में आयोजित इकसठवें अंतर्राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग सम्मेलन में 500 प्रमुख वैश्विक सुपर कंप्यूटिंग सूची में भारत के एआई सुपर कंप्यूटर एरावत को कौन सा स्थान मिला है? तो एरावत को इसमें मिला है सेवेंटी फिफ्थ रैंक, ठीक है, पचहत्तरवीं रैंक मिली है। और आप बताइए कि वर्ल्ड वाइड नंबर वन पर कौन सा कंप्यूटर है, इसको कमेंट बॉक्स में बताइए। फिर आगे बढ़ते हैं, हाल ही में किस कंपनी ने मैसेजिंग प्लेटफॉर्म whatsapp के माध्यम से सुलभ एआई संचालित बहुभाषी चैट बॉक्स जुगलबंदी का इसको लॉन्च किया है? तो चैट बॉक्स जुगलबंदी इसको लॉन्च किया गया है माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा, याद रखिएगा। फिर है, हाल ही में किस देश के लेखक जॉर्जी गास्पोडिनोव ने टाइम शेल्टर के लिए 2023 अंतर अंतरराष्ट्रीय बुकर प्राइज जीता है 2023 के लिए? तो ये जो लेखक हैं जॉर्जी गोस्पोडिनोव, इनकी जो मतलब कृति है वो है टाइम शेल्टर, इसके लिए इनको 2023 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया है। और जॉर्जी जो है ये बिलोंग करते हैं बुल्गारिया से। फिर आगे बढ़ते हैं, किस देश के हरिबद्धा मागर दिव्यांग ने अपने कृत्रिम पैरों से एवरेस्ट की चढ़ाई की है? तो हरिबद्धा मागर ये एक दिव्यांग हैं और अपने आर्टिफिशियल लेग से ये इन्होंने एवरेस्ट की चढ़ाई कर ली है, ये बिलोंग करते हैं नेपाल से। फिर है, मई 2023 में अमेरिका और किस देश की नौसेना के बीच में संयुक्त अभ्यास टाइगर शार्क 40 आयोजित किया गया? टाइगर शार्क 40 आयोजित किया गया है बांग्लादेश और <clears throat> America की नौसेना के बीच। फिर है 25 मई 2023 को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। फिर आगे बढ़ते हैं, मई 2023 में किसे भारत ताइक्वांडो के प्रमुख के रूप में निर्विरोध चुना गया है? ठीक है, तो ये चुने चुने गए हैं नामदेव सिरगांवकर, ठीक है, नामदेव सिरगा सिरगांवकर को चुना गया है। फिर है, खबरों में रहा नवेगांव नागजीरा टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो नवेगांव नाग नागजीरा टाइगर रिजर्व जो है ये महाराष्ट्र में स्थित है, याद रखिएगा। कुछ कुछ मतलब लोकेशन टाइगर रिजर्व वगैरह जो न्यूज़ में रहते हैं उनके उन पे खासा ध्यान दीजिए। फिर है, कर्नाटक विधानसभा के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने हैं? ठीक है, कर्नाटक विधानसभा के पहले मुस्लिम अध्यक्ष तो ये बने हैं यूटी खादर, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, भारत इस साल के अंत तक मौसम पूर्वानुमान के लिए कितने नए पेटा पेटाफ्लॉप सुपर कंप्यूटर स्थापित किए जाने की योजना है भारत में? ठीक है, मौसम पूर्वानुमान के लिए कितने पेटाफ्लॉप सुपर कंप्यूटर स्थापित करने की योजना है? तो ये है अट्ठारह, ठीक है, अट्ठारह पेटाफ्लॉप।
फिर 21 से लेकर के 30 मई 2023 तक छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा कहाँ आयोजित की गई? तो ये आयोजित की गई है जिनेवा में। हाल ही में किस राज्य को भारत का पहला पूर्ण रूप से ई शासित राज्य घोषित किया गया? तो ये है केरल। केरल को पहला ई गवर्न्ड स्टेट पूर्ण रूप से ई शासित राज्य घोषित किया गया है। 25 मई 2023 को केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने ग्राम पंचायत स्तर पर डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए कौन सा अभियान लॉन्च किया है? तो ये है समर्थ। समर्थ कंपेन है, जो केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह हैं, इन्होंने क्या किया कि ग्राम पंचायत स्तर पर भी डिजिटल लेन देन हो, इसके लिए ये समर्थ कंपेन जो है ये अभियान लॉन्च किया है। ठीक है, फिर 25 मई 2023 को एडीबी और भारत ने आंध्र प्रदेश में औद्योगिक गलियारे के विकास के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये है एक सौ इकतालीस दशमलव एक दो मिलियन डॉलर। ठीक है, एडीबी और भारत सरकार ने आंध्र प्रदेश में औद्योगिक गलियारे के विकास के लिए। आगे बढ़ते हैं। नीति आयोग 27 मई 2023 को किस शहर में विकसित भारत एट 247 टीम इंडिया की भूमिका विषय पर अपनी आठवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक का आयोजन करेगा? ठीक है, तो न्यू दिल्ली में। बस आगे बढ़ते हैं। तो हाल ही में किस देश में भोटो यात्रा उत्सव, ठीक है, भोटो यात्रा उत्सव मनाया गया? तो भोटो यात्रा उत्सव ये मनाया जाता है नेपाल में। ठीक है, नेपाल में याद रखिएगा भोटो यात्रा उत्सव। फिर है हाल ही में अडानी हिंडनबर्ग मामले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त किस कमेटी को ये सौंपा गया है? ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अडानी हिंडनबर्ग मामला, जो कमेटी है उसका नाम है सप्रे कमेटी। याद रखिएगा Sapre committee, Sapre committee most important, जो अडानी हिंडनबर्ग केस है, जो फ्रॉड है उससे रिलेटेड है। फिर किस देश में कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल टेफुन का सफल परीक्षण किया गया है? तो तुर्की में। फिर हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के पशुपालन और मत्स्य विभाग को 2023 का स्कॉच सिल्वर अवार्ड मिला है? चंडीगढ़। फिर किस राज्य में शोधकर्ताओं द्वारा पेड़ की नई प्रजाति मेयोगिने अरुणाचलेसिस इसका खोज किया गया है? नाम से ही पता चल रहा है अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करेगी ये, पेड़ की नई प्रजाति है। फिर पचासवां सवाल है आज का कि हाल ही में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने पहली बार यूनानी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कितने करोड़ रुपए का अनुदान दिया है? तो ये पैंतालीस दशमलव तीन चार करोड़ रुपए का अनुदान दिया गया है। मई 2023 में मिग 29 के फाइटर जेट ने स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत पर रात में सफलतापूर्वक लैंडिंग की। आईएनएस विक्रांत को किस वर्ष कमीशन किया गया था ये पूछा गया है, तो आईएनएस विक्रांत को कमीशन किया गया सितंबर 2022 में। फिर रॉक एंड रोल की रानी के रूप में प्रसिद्ध टीना टर्टल का हाल ही में निधन हो गया। तो ये किस देश से संबंधित थी? ये थी स्विट्जरलैंड से संबंधित।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में किस शहर में महाराणा प्रताप लोक स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये भोपाल है। फिर शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लागू करने वाला पहला देश कौन सा बना है? शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लागू करने वाला पहला देश बना है आयरलैंड। पहली शहरी वायु फ़िल्म महोत्सव, पहली शहरी जलवायु फ़िल्म महोत्सव का आयोजन तीन से लेकर के पाँच जून 2023 तक किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा कोलकाता में, first urban climate film festival. फिर मई 2023 में आईडीबीआई बैंक के उप प्रबंध निदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो यह जय कुमार एस पिल्लई। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, विश्व सीजोफ्रेनिया जागरूकता दिवस किस दिन मनाया गया? विश्व सीजोफ्रेनिया जागरूकता दिवस ये मनाया गया है 24 मई को। अगला सवाल है, अठारहवीं सदी के मैसूर के शासक टीपू सुल्तान की तलवार ब्रिटेन में रिकॉर्ड कितने मिलियन पाउंड में नीलाम हुई है? ठीक है, तो ये है चौदह मिलियन पाउंड में नीलाम हुई है टीपू सुल्तान की तलवार। फिर 28 मई 2023 को पवित्र सेंगोल की स्थापना किस भवन में की जाएगी? तो सबको पता है, न्यू पार्लियामेंट में, नई संसद में। राष्ट्रीय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस, नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे, ये कब मनाया गया? ये मनाया गया है 19 मई को। अगला सवाल है, बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप के द्वारा दुनिया की मोस्ट इनोवेटिव 50 कंपनियों की लिस्ट में एकमात्र भारतीय कंपनी कौन सी है? तो वो है टाटा ग्रुप। टाटा ग्रुप जो है ये बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप की जो मोस्ट इनोवेटिव 50 कंपनियां हैं उसमें शामिल होने वाली भारत की इकलौती कंपनी है। हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल संघ ने प्रदीप कुमार बनर्जी की जयंती को A I F F grass root day के रूप में घोषित किया है, जो है 23 जून को। ठीक है, A I F F grass root day. केंद्र सरकार ने चीता परियोजना की निगरानी के लिए किसकी अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है? चीता प्रोजेक्ट की निगरानी के लिए तो ये हैं राजेश गोपाल। ठीक है, राजेश गोपाल की अध्यक्षता में एक मतलब हाई लेवल कमेटी का गठन हुआ है। मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक यानी M H M T H L Bharat का सबसे लंबा समुद्र पुल होगा। कितने मीटर मीटर का होगा? किलोमीटर का? ये 21.8 किलोमीटर का, 21.8 किलोमीटर का एम टी एच एल। ठीक है, मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक भारत का सबसे लंबा समुद्र पुल। खबरों में रहा दाम क्या है? डी डबल ए एम, ये है एंड्रॉयड मैलवेयर। ठीक है, याद रखिएगा, D A double A double A M ये है एंड्रॉयड मालवेयर। प्रधानमंत्री जनधन योजना के शुभारंभ के बाद से किस राज्य ने सभी वर्गों के लोगों तक बैंकिंग सेवाओं का 100% घरेलू कवरेज हासिल किया है? तो तेलंगाना।
आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस भारतीय उद्योगपति को सी ओ पी ट्वेंटी एट के अध्यक्ष की सलाहकारी समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है? तो मुकेश अंबानी को नियुक्त किया गया है। फिर आगे बढ़ते हैं, मई 2023 में कितने भारतीय शांति सैनिकों को मरणोपरांत ड्रैग हैमरस्कॉल्ड मेडल प्रदान किया गया है? तो ये तीन को प्रदान किया गया, तीन लोगों को, ठीक है, जिसमें है कांस्टेबल शिशुपाल सिंह, सामवाली राम विश्नोई शामिल हैं, ठीक है, और साबर ताहिर अली अली, ठीक है। फिर है हाल ही में रियलमी ने किस अभिनेता को भारत का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं शाहरुख खान। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने जय जयसमंद वन्यजीव अभ्यारण्य में जंगल सफारी का उद्घाटन किया है। तो ये जयसमंद वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में है? तो ये उदयपुर में है, ठीक है, उदयपुर में जयसमंद वन्यजीव अभ्यारण्य। किस ब्रिटेन के विन, विंडसर कैसल में शाही कैपियन ऑफ ऑनर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? किसको? तो सलमान रुश्दी को। ये ब्रिटेन का अवार्ड है campaign of honour, companion of honour. केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा नेशनल वाटर अवार्ड 2022 में सर्वोत्तम राज्य की श्रेणी में बिहार को किस देश में के बिहार को देश में कौन सा स्थान दिया गया? तो इसमें बिहार को तीसरा स्थान मिला है नेशनल वाटर अवार्ड्स 2022 में, ठीक है। भारतीय उद्योग परिसंघ सी आई आई यानी कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, इसके अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो ये है आर नितेश, आर दिनेश। मई 2023 में आरबीआई ने मराठा सहकारी बैंक के किस बैंक के साथ विलय को मंजूरी दे दी है? तो ये है कॉस्मोस को कोऑपरेटिव बैंक के साथ। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, विश्व मौसम विज्ञान कांग्रेस ने उत्सर्जन पर निगरानी रखने के लिए ग्लोबल ग्रीन हाउस ट्रैकर को मंजूरी दी है। तो पूछा गया है कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ है, ये पूछा गया है। वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है? तो ये है जिनेवा में। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने हेलीकॉप्टरों पर केंद्रित उड़ान 5.1 लॉन्च किया है, ठीक है, ये current affairs बस वन लाइनर है। अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस, ठीक है, यानी इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 मई को, इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे। हाल ही में thriving thriving making cities green resilient and inclusive in a changing climate, ये रिपोर्ट किस संस्था के द्वारा निकाली गई है? तो रिपोर्ट है वर्ल्ड बैंक की, याद रखिएगा, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है थ्राइविंग।
फिर है, किस देश ने 2000 किलोमीटर के लक्ष्य को भेदने में सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल खैबर का सफल परीक्षण किया है? खैबर मिसाइल इसका सफल परीक्षण किया गया है ईरान के द्वारा। फिर अगला सवाल है, विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है? तो थायराइड दिवस भी मनाया जाता है 25 मई को। हाल ही में बोला अहमद टिनुबू बोला अहमद टिनुबू ये किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो नाइजीरिया, ठीक है, नाइजीरिया याद रखिएगा, नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं टिनुबू, इनका पूरा नाम है बोला बोला अहमद टिनुबू। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, अमेरिका के खाद्य और दवा प्रशासन विभाग ने कोविड के उपचार के लिए ओरल एंटीवायरल वयस्कों के लिए पैक्सलोविड को मंजूरी दे दी है। इसको किस कंपनी ने बनाया है? तो फाइजर, ठीक है। खबरों में रहा व्लादिवोस्तोक बंदरगाह किस राज्य में है, किस देश में है? व्लादिवोस्तोक बंदरगाह ये है रूस में। फिर आगे बढ़ते हैं, किस भारतीय बल्लेबाज ने आईपीएल से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये है अंबाती नायडू। और 29 मई 2023 को पूर्वोत्तर की पहली गुवाहाटी न्यू जलपाईगुड़ी वंदे भारत एक्सप्रेस को किसने हरी झंडी दिखाई? तो नरेंद्र मोदी ने, ठीक है। पूर्वोत्तर की पहली जो वंदे भारत है वो है गुवाहाटी न्यू जलपाईगुड़ी वंदे भारत। मासिक धर्म स्वच्छता किस दिन मनाया जाता है दिवस? मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे, तो 28 मई को। नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक में कोविड वर्ष 2020-21 के लिए बड़े राज्यों में उत्तर प्रदेश किस स्थान पर रहा? तो उत्तर प्रदेश का यहाँ पे 18वां स्थान है। भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की ओर से फरमान हसन खां को भा, भारत गौरव रत्न सम्मान दिया गया है। ये किस जिले से संबंधित है? तो भाई ये बरेली से संबंधित हैं, ठीक है, फरमान हसन खां। किस देश की एलिना रिबाकिना ने इटालियन ओपन 2023 टेनिस के महिला सिंगल्स का खिताब जीता है? तो ये कजाकिस्तान की हैं। किस राज्य की अराकू वैली कॉफ़ी को जैविक प्रमाण पत्र मिला है? अराकू वैली कॉफ़ी जिसको ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट दिया गया है, ये बिलोंग करती है आंध्र प्रदेश से। फिर है, नए संसद भवन के उद्घाटन के दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने कितने रुपए का सिक्का जारी किया? तो देखिए पचहत्तर रुपए का, ठीक है, पचहत्तर रुपए का सिक्का जारी किया गया। मई 2023 में किस देश की सरकार ने कंप्यूटर चिप्स के एशियाई उत्पादन पर निर्भरता को कम करने के लिए एक नई सेमीकंडक्टर नीति का आवरण अनावरण किया है? तो ये यूके इसका सही जवाब है। फिर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फिल्म अकादमी पुरस्कार आईफा के संदर्भ में कौन सा युग्म सही है? तो देखिए सब सही है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म मिली दृश्यम टू, अभिनेत्री सर्वश्रेष्ठ रही हैं आलिया भट्ट और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रहे हैं ऋतिक रोशन।
फिर है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को अपनाने वाला देश का पहला नगर निगम कौन बना है? तो ये है पटना नगर निगम, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को अपनाने वाला। फिर किस राज्य सरकार ने हमारा सुघर लाइका अभियान ये शुरू किया है? तो ये छत्तीसगढ़ का है। अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस ये 29 मई को मनाया जाता है। नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक में कोविड इतने के लिए बड़े राज्यों में टॉप सिर्फ तीन प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन कौन से हैं? तो केरल, तमिलनाडु और तेलंगाना। फिर वोल्ट टाइफून, वोल्ट टाइफून क्या है? ये है चीन समर्थित हैकिंग समूह, चाइना बैक्ड हैकिंग ग्रुप है वोल्ट टाइफून, ठीक है। फिर देश द्वारा G twenty high level principle on hydrogen का मसौदा प्रस्तावित किया गया है किस देश के द्वारा? तो ये भारत का है, ठीक है। भारत ने ये प्रपोजल दिया है G twenty high level principles on hydrogen. और आज का आखिरी सवाल है कि संयुक्त राष्ट्र हर साल किस दिन संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाता है? तो ये मनाया जाता है 29 मई को। तो ये हमने देख लिया आज के आपके 100 सवाल। तो दोस्तों ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए आपको देखिए यहाँ पे सिर्फ रिवीजन कराया जा रहा है वन लाइनर के फॉर्म में, ठीक है। इसमें आपको वन लाइनर के फॉर्म में सिर्फ रिवीजन कराया जा रहा है, यहाँ पे आपका कोई खासा उतना एक्सप्लेनेशन है नहीं, ठीक है। तो इन बस सवालों को देखिए और आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप आउट ऑफ हंड्रेड आपको कितना आ रहा है, कितना आप सही करते हैं, उसको कमेंट बॉक्स में बताइए। और साथ ही साथ देखिए आपके जो एग्ज़ाम आने वाले हैं, आपका samiksha Adhikari का एग्ज़ाम आने वाला है ro aro का, साथ ही साथ आपका पीसीएस का विज्ञापन आ ही चुका है, mppcs का विज्ञापन आ चुका है, उत्तराखंड आएगा, फिर आपका uppcs होगा। और ये देखिए 2024 क्या है, ये आपके इलेक्शन ईयर है, ठीक है, इलेक्शन ईयर है। मे भी आपके सारे एग्ज़ाम जो आपके जून में होते हैं, जून की बजाय हो सकता है उन सारे एग्ज़ाम को प्रीपोन कर दिया जाए, आपके मार्च अप्रैल तक एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाए। तो अभी देखिए टाइम है नहीं, सितंबर बीत गया, आपके पास अक्टूबर नवंबर दिसंबर है, मुश्किल से 4 से 5 महीने हैं, ठीक है। अगर आप लास्ट वन वाला uppcs अगर आप टारगेट करते हैं तो बाकी और परीक्षाओं के लिए बहुत कम टाइम बाकी है। तो ऐसे ही बने रहिए हमारे चैनल पे। आपको G K G S current affair के MCQ shorts के माध्यम से, वीडियोस के माध्यम से, strategy, बुक सोर्स सब कुछ धीरे-धीरे बताया जा रहा है। अपना सपोर्ट देते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.